वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते वर्ल्ड सेख अपडेट जेख रहे सारे दर्शका दा निगास वागते जी जिवे कैसी आप जी ते समने पहले लागे आई सीगे दिल्ली विच पाशामादी लड़ाईयां लड़ रहे ने जड़े सजन उनना आप जिनों सी एक के करके इंट्रिडूस करावांगे आसे लागे आँगे उननों तो अड़े समने थे किस हालात थे किस मुकाम थे पुछिए नहीं लड़ाईयां सरकारावान लोग किना तक्का हो रहे है वस सारी चीजा आप जी ते समने लागे आँगे पिछले एपिसोडे चैसी लाएक है सिगे स्पोक्समें दे पत्रकार जड़े सदार वीर अमन दीप सिंग जी नाल गलकिती सी आज इस अड़े नाल हैगेने संस्कृत दे एक जो अध्यापक हैगेने डॉक्टर ब्रिजेश गोतम जी आओ उनानाल सांज करिये ते उननों को जानिये के एड़ी पाशा दे लड़ाई और लाड़े ने एक किस मुकाम दे पहुंचिये ब्रिजेश गोतम जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे प्रोग्राम में मेरा में सवाल है जी ये जो भाशा के उपर जो त्रेभाशी फार्मिले के उपर चल रहा है पंजाबी, उर्दू, संस्कृत और दूसरी जो और भाशा हैं उनको लेके जो सरकारों का रुख है और उसके खिलाफ जो आप एक मुहीम आपने चला रखी है सीधे लफ़ों में ये कहा जाए कि जंग जो आप लड़ रहे हैं उसके बारे में थोड़ा सा हमें बताईए त्रिवाशा सुत्र जिसका आपने जिकर किया है ये 1968 की जो सिक्षा नीती थी भारत सरकार की जो कोठारी कमिशन आया था उसके बाद ये त्रिवाश्य सुत्र भारत में लाग हुआ उससे पहले 1962 में एक मुख्यमंत्रों के बैठक थी जिसमें प्रस्ता पारित हुआ था भारत में तीन भाषाएं पढ़ा ही जाएंगे पहले अपनी मात्र भाषा दूसरी अंग्रेजी और तीसरी कोई भारती भाषा में से एक जो सम्मेधान के आठमी सूची में शामिल है मैं एक में डॉक्ट साव आप से दुबारा यह चीज पूछना चूंगा आपने जैसे कहा पहले नंबर पर अपनी मात्र भाषा दूसरे नंबर पर अंग्रेजी और तीसरे नंबर पर कोई भारती भाषा कोई भारती भाषा जो आठमी सूची में शामिल है जी तो आपके म सबसे न कि यह चल रही है मुहिम चल रही है जो आप जिसे मैंने अब कहा कि एक सीधे लव jour में का झाय कि एक तो बहाजाह की बाषा को वासा को बचाय रखने के लिए जो जंग चल रही है वह किस मुकाम तक पहां तक पहुची है औरसा पे ठीए बहाषा को लेकर bn लेकरक उन में से एक भाशा चुने और मजबूरन समझी है या भारत सरकार की नीती है या ऐसा हो गया है कि अंग्रेज जी को पहली भाशा के तौर पर इस्तिमाल किया जा रहा है दूसरी भाशा जैसे दिली में माले तो हिंदी को लेते हैं और तीसरी भाशा में संस्कृत पंजाबी उसके बाद 1986 में नहीं सिक्षा नीती है उसके बाद आचायरामुर्थी कमेटी थी उसके बाद 2004-2005 का नेशनल फ्रेमवर्क ऑफ सिलेबस है जो एंसीर्टी का है इन सम्में त्रवाशा सूतर का जिक्र है किसी भी भारत सरकार की घोशित सिक्षा नीती में त्रवाशा सूत जिसमें दिली सरकार के उस समय के कबिनेट ओर नमबर 238 में ये जिक्र किया गया कि दिली सरकार का जो सिक्षा अधिनियम में ऐस्जतीहथा थिक्र है कि हमारी प्रेशा सूतर गाज़ों और वह दसमी इता होरा है तो ये मुख्य बात है. जो कि इस समय Sesame सुत्र लाग होगा, तो भले अप अंग्रेज कर्दि लिवा Church पढ़ा रहे हैं, दूसरी भाशे हम हिंदी पढ़ा रहे हैं या और कोई भाशव बाशा पढ़ा रहे हैं, तो तीसरी भाशा के तौर पर दिलिय में, संस्कित पंजाबी उर्दू की जगए बची रहती है ये जो भी पांच अप्रेल 2016 को एक और डिरेक्टर टोप एजुकेशन का या वोकेशल ब्रांच का उसमें और उससे पहले सीवे से कभी एक नियम आया कि हम वोकेशनल एजुकेशन है व्यावसाइक सिक्षा है उसको इंट्रूस करेंगे उस अगलाया गया समाज को भी समय सोचना चाहिए जिए सबसे जो मजबूत पक्ष है वो हमारे विद्यार्थि है अगर विद्यार्थियों को इस बात समझ में आए कि हम अपनी संस्कृति को परंपरा को भाशा के मारफ़त बहतर समझ सकते हैं जिए जाब धर्म की सिक्षा हो यह अपनी जो परंपरा हमारी है लोक जो हमारी रीती है उसकी सिक्षा हो भाशा के मारफ़त या जिए जैसे फारसी पर कभी अफिसे लेंग्वेज थी और अभी हमारी जो भारत के समिधान में हिंदी को एक राजवाशा के दरजा दिया गया और अंग्रेजी को 15 साल के लि लगाया गया था लेकिन वह 15 साल अब तक खतम नहीं है सत्र साल बाद भी वह 15 साल अभी भी कायम है कि यह 15 साल में हिंदी सीख लेंगे या दूसरी भाशा लाग हो जाएंगी और देक्षणा उत्तरकार भी विरोद रहा लेकिन वह भी अब एक ऐसा मुद्दा बन गया है कि या शिक्षा इंदेशा लेकमाद्यम से वह यह है कि जो कैबिनेट ओर दोसो और तीस और दिली सिख्षा दनियम उननी सो त्यात्रका नियम नौ उसमें यह सपश्ट लिखा हुआ है चाहें तो आप यह मैं आपको पंती पढ़के सुना सकता हूं यह लिखाया इंपर्शिव नौ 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 आड़के सुना स्था विल्ट रूकेश। नौ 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 denौ कि मुद्डेट नौ नौ 27 युशयर्श। cannot be people आखिए विल्टरिश बेल्स नौ नौहिश्ट नौन přेट्व मुडश टे चीजिक हाँ इंपा मिश्टे नौ 2 miejsc है दिट नौ." इसी तरह से आगे भी इसमें है कि किस तरह से यह पढ़ाया जाएगा कि लेंग्विज 1 के लिए 7 पीरेड होंगे जो कि बात में 6 कर दिएगे, लेंग्विज 3 के जो पहले नहीं थी 6 पीरेड होंगे, यानि कि बराबर बेटेस दिया गया है पहली भाश्या को भी दूसरी को सब्सक्राइब लेकिन अभी जो पांच अपरेल 2016 का जो इसको उलंगन करता है इसका जिसके कारण बच्चों में भी स्कूलों में भी उसी प्रोश्रपेश की स्थिति है पहले बाइस कुलों में लागू किया गया है उसके बाद जरी दरी के संख्या बढ़ाएगी और लगव और कुछ ऐसे कोई उप्योगिता नहीं है जैसे कि आपने देखा होगा कि हमारा जो नो डिटेंशन पॉलिसी है यानि आठवी तक किसी को फेल नहीं करना है नाइंट में जब अच्चा आए तो बहुत से बच्चे धंग से भाक्षा में लिख भी नहीं पाते है गणित की कि योगिता नहीं होती है विज्ञान को समझते नहीं है सामाज एक विश्या को भी बहतर नहीं जानते हैं उसके बाद उनको एसी वोकिशनल एजुकेशन के लो ट्रेड है वो दी जाती है जिसका कि आज तक दिली गवर्मेंट या कोई भी सरकार कोई नियमित अध्यापक कोई आप पति कर्या cur8 कोई प्रेश्क्रैब्स नहीं कोई आप दिज कर mi से वो अपनी बच्छे लो ने मयारे जाती है वैसे वो अपनी में बच्छे जाती है इसके में अल्ए नाम से परchlossen लाएबिइली जिस दसमें के जो फेल बच्चे हैं उनको लाखों के तादाद में जो नाइंत में फेल हो गए थे उनको डिरेक्ट फत्राचार विद्ध्याला श्याली मारबाग के महरफद दसमी कराई जा रही है और उसमें पास परस्वेंटिज बहुत कम है और उनको पहले विद्ध्याला जहां हम आटमी तक ऐसी योग्यता भी नहीं दे पाए हैं जो कि धंग से लिख पड़ सकें उसके वावजूद हम जो है वो भाशा के स्थाल पर लगा रहे हैं जबकि भाशा विद्यार्थी को दूसरे विश्यां को समझने हो सबसे बड़ी मददकार होती है अगर अपनी बच्चा अपनी भाशा से तोड़ दिया गया अंग्रेजी वह समझ नहीं पाया ना वो इधर कर रहा ना उदर कर रहा बिल्कुल जबके ये सिख्षा सास्तियों का साफ मत है कि अपनी भाषा के माध्यम से गर हम कोई ग्यान लेंगे तो हम बहतर समझ सकते हैं बच्चा जो है अगर माली जब बच्चा पंजाब में पैदा हुआ है तो पंजाबी मुसे सिखाए जागा बहतर समझेगा है था पैदा है तो हिंदी ने हम बहत अन्हीं हचकता है उसमें है अनग्री जी का ऊच्ट बहुश जाल देगा और और संस्थाइए व्यानिक्त जो भी छो इनक्रे balls इसके मेन इसके पीछे जो है सब इसके पतन के कारण सरकारे हैं सरकार भी है समाज भी है सरकार तो नियम का पालन करती है लेकि नियम को पालन करने लिए बाद्धे तो समाज करेगा अगर सरकार चुनी जाती है और चुनी जाती है लोगों के बाद्ध्यम से अगर लोगों में अपनी संस्कृति परम पराव में गशा है बसísदे, बिलकूल में परिख 나ाइवाय तो आ शो कि किस आइज पे पहुँची है, कहां तक पह kupい उसके बारे में परियास से में प्रियास किया है जिए और फिर उसके बाषलेशी बाष्टान को आती और संस्कति आजो भी और घाए । डॉक्ट सब जो आप जिकर करें अक्तूबर 2016 का जो 2014 का जी माफ कीजिए तो उसमें जो अदालत का अदेश आया और वो लागू भी हो गया तो फिर ये बाकी जो मसले है भाशा पर ये जो है ये केंदर सरकार के अधीन है अभी या दिली सरकार के अधीन है जो आप जो लड़ाई लड़ रहे हैं जो आप कुछ नियाले में गए अभी जो वो तो केंदर सरकार का था तो वो तो हो चुका है निए वो तो हो चुका है जो अभी चल रहा है जो अभी दिली सरकार के चल रहा है क्योंकि दिली सरकार ने जो मैंने आपको पहले बताया जी अब जो भी इसके अगर खिलाफ हम जाते हैं तो एक तरह से कानून का उलंगन है जिसको कि दिली सरकार को ही तया करना है अभी जो केस हमारा गया है जिसमें के उसका नंबर उनती सो चौरावे वटा सत्रे है उसकी तारीक है पढ़िए अपरेल में थी वहले 26 अपरेल थी उसक वह उनका आ गया है लेकिन दिली सरकार का भी तक जवाब नहीं आया है दिली सरकार अपना क्या पक्ष रखती है तो जो बहस हुही जस्टेस चिफ जस्टीस थी तो लिता मित्तल जी और जिब जस्टेस श्रीश हरिशंकर उन्होंने उनसे पूछा कि इसमें उलंगन क्या है उन्हें बताया गया कि इसमें जो दिली सिक्षा दिनिया में उसका 1973 का उलंगन है जी कानून का उलंगन है जी बिल्कुल है तो वोकेशनल एजुकेशनल बात है कि अच्छी बात है बच्चे पढ़ें कि हमने कहा हमें हमारे वकील ने कहा कि एतराज नहीं है वो पढ़ें ल इस केसमें आपके साथ कौन है मतलब एक तो आप सनस्केश भाषण के दिर और अभिवी जो केस है अलग लग दर्जुय है एक तो संस्क्रिण स्खक संध का Г दूसऱी सुख गुर्दारा पन्धक सम्यथी का है ज़ो कलब कर दिया गया है जै oh एक प्छली तारीक्ती ठीन क अपने आप भी लागू होई जी मतलों चाहे संस्कृत वाले केस करें या पंजाबी वाले करें वो आएगा तो जो फैसल आएगा तो जो फैसल आएगा तो त्वर्यभाशी वो प्रश्ट वारुत के लिए जी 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 तुकि दिल्ली में तीन भाष्षा का सबस्ट उल भाइशा के पत्र है समाचार पत्र उनके पत्र का रहा है उनसे भी हमारी पिछले दो बात हुई थी तो आइए जरा उनको भी पीच में शामिल करते हैं आ विर अमन्दीप सिंग जी साड़े नाल ने ते अमन्दीप सिंग जड़ तुसी जिकर कर रहे सो पिछली दोड़े कि पंजाबी संस्कृत उर्दू अले शामिल ले एक केस बारे डॉक साब नाल भी सड़िगा लिए हुम तुसी थोड़ा चैनल पहोंगे केस किते तक पोंचे है ते तो आड़ी जानकारी चे एड़ा मसला है किते तक पोंचे और गों की होंदे उमीदे देत केस बार ते नम आड़े शुष्च लान नू कंपलस्री तो ठात आता है ते 6 नंभर दे फैस्टी नंबर दे लेंगविगे जीए जड़े में पाश्चा दे मुद्दी लेंगवजी है किने उनना था में सबस्ट केरना जीड़ा थी लेंगवज़ा फॉर्मूला है तुर्मूला है तो शीवी नंबर दे पहले पर्दा आप अधिया जाए तरीक के लिए उन्हार कि भी जे साफ लिखिया है सब्सक्रिण स्काइट 16 सब्सक्राइब करता है उंसरी गेंदी सरकार पाले चार है उन्ने किमें दिल्ली सरकार ने पाशादा नुक्सान हो तो बचाना है किता मुख्री कोड से कोई भी किलाब नहीं है गांगा ज्य जे बल्कुँ ठीक है लेगी ने पंजाबी उर्दू संस्कृत तामिल तेलगू नो थां दिती गी है बराबर दी उन्नों दिल्ली स्कूल एजुकेशन एक्ट उन्हों सो त्यत्रिच थां दिती गी है तो उसे परबंद हैट स्कूल आज पड़ाई हो रही है तो सरकार नों देखना कि पहला जे बा मैं जाल नों किक्ता मुखी क्लाव बाकर कोई नहीं है तो कोई शक नहीं लेकिन किता मुखी नू लाइन वास्ते पाशा दी बली चाहिए जड़ी जडिया और किसी नूभी मुजूर नी नहीं जड़ी और समाज नु मुजूर है कि छिज़ एज जड़ी सरकारा कर रही है अगली तरीक बारे ते ब्रिजेशी तो अंदस्टन के अपडेट जड़ी हैं अगर सारी गल्ला अगे खतम हो जान दियाने जड़ी सरकार दे पाले सारी गेंद हैं जड़ी मसले बैठके हाल हो सकते ने वह वस्ते अदाला जाना पर रहे हैं अगली तारीक पहले तो आपको क्या लगता है कि कब तक इस मसले पर जो इस मुद्धे पर कुछ हल निकलने की उमीद क्या लगता आपको ये दिली सरकार के जवाब आएगा उस पर इने की बात कही है लेकिन अभी ओर्डर नहीं आया था लाओ करेंगे लेकिन वो ओर्डर भी नहीं आया है वो तो भी नियम आगे आना है जैसे आपने जिकर किया कि फरवरी में दुबारा अदालत में नहीं टारीक है और cbc जवाब दाखिल कर चुकिया है जहां तक अभी आपने भी जिकर किया आमजी ने भी पछली अपनी इसमें अग्ली सरकार जो है सारा CBSE के सर डालती है कि CBSE का आदेश है तो अब जवाब देने की बारी आई है तो जवाब CBSE की तरफ से दाफिल हो चुका है अब दिली सरकार का ही जो फरवरी में या उससे पहले जो दाफिल होने की उमीद है तो क्या लगता है कि दिली सरकार यहां अब तो क्योंकि अब उनके पास CBSC के सर डालने का कुछ रा नहीं कि पहले तो भणा फोड़ते थे CBSC की सर तो CBSC तो जवाब दे चुकी तो अब उनको जवाब देना पड़ेगा तो अब उमीद है आपको लगता है कि बहुत जल्द इस पर कुछ जो अच्छे निरने आ सब्सक्राइब करें निए क्या नोट को भी निए बतला गया विद्ध कैबिट में जो ओर्डर है दो सब्सक्राइब उसको भी बतला गया है जबकि पिछली साल 20 मई को सिक्षा मंत्री के मार्धियम से आया था और जो पांच अप्रिल सो लेगा था कैप्टेन है वियांस का बीस माई 2016 को जबकि पंजाब से कुछ एक प्रत्रीन दिमेंडल के लोग मिले थे जी इनवस्टी की भी थे पंजाबी डपाटमेंक की वो लोग मिले थे उन्होंने मुखेमंत्री से और उपमुखेमंत्री और शिक्षा मंत्री जो है उनसे मुआकात की थी उसके बाद 20 इनका उन्होंने एक पत्रक डाला था जिसमें लिखा था कि यह जो ओर्डर है पाँच सप्रेल सुले का यह तिल फुर्दर ओर्डर कैप्टिन अभियान से रोक दिया गया है उसको फिर दुबारा उसको हटा दिया गया बात कि जो ओर्डर है से बहर तरी हो गया है उसे ये लगता है कि सरकार पंजाब में चुनाब थे विदान सिवा के उसके मद्देर नजर नोनेव से रोका था और फिर जैसे जैसे मौका वो आगे बढ़ता गया उसे वो हटा दे गए और यहां पर फिर वह जालत है कि स्कूलों को दुबारा ओडर दिये गए हैं कि उसे तो उमीद है कि अगर एक्ट को ध्यान में रखें अपने पिसली कोर्मेंट के कैबिनेट के ओर्डर को ध्यान में रखें तो निश्चे ही उन्हें थ्री लंग्विज फॉर्मुला को दसमी तक लागू करना चाहिए या फिर कोर्ट के दबाब में लागू करना पड़ागा जी मतलब हो चुनावी गेम खेल गए और उसके बाद फिर पहले आदेश दे दिया फिर हटा दिया ठीके डॉक्ट साब आपके साथ बाचित करके और आपने जो जानकारी दिया है हमें बहुत अच्छा लगा और इसी मुद्धे पर हम आपसे फिर एक बार दुबारा मुला अधीर सिंग जी जड़ी के एक पंजाबी पत्रकार है गेने जड़ा इस टाम दिल्ली विच चल रहा है पाशामा दे मुद्धे नो लाहके जदे विच संस्क्रित पंजाबी उर्दू तो जड़ी दूसरी खेतरी पाशानों नाल तक्का हो रहा है तो किते ना किते एदे व जो जाबने के टाक के तीन बात वाली गऴी हो जन्दी है इसी मुद्धे नो अगे उर्दू दे पंजाबी दे हो उर्ति संस्क्रित जो लाड़ेने चायो अध्यापक उन्चायों किसी संस्थानाल जो जुड़े हों उना नो लेके असी आप जी से समने हाजिर होंदे रह और इस मुद्दे नो ऐसी ताह तक लेके चलांगे ज़द तक इस मुद्दे कोई चंगा कोई फैसला अदालती फैसला ये सरकारी फैसला नहीं आजनदा ताह तक इजाज़त दियो बहुत जल्द आप जी नाल फिर किसी नवे महमान नो पाशाद मुद्द दे लेके आप जी जी समने हाजर होंगे वर्ल्ड जी सिख अपडेट्स वालों इनना ही इजाज़त देओ वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते